हेलो दोस्तो आपका स्वागत है मेरी इस यूट्यूब चैनल पर जिसमें मैं आपको दवाईयों के बारे में जान करें देता हूँ कैसे दवाई लेनी है दवाई ओर इनल है या नहीं कितना प्राइज रहता है कितने को मिलती है दवाई दवाई कहां पर मिलेगी कोई परेज करना है या नहीं दवाई को कोई फाइदा है या नहीं नुकसान है या नहीं और कैसे लेनी चाहिए कितने दिन लेनी चाहिए दवाई कैसे खुराक रहना चाहिए खाने में क्या खाना है दवाई लेकते टाइम कौन सी प्रॉब्लेम हम फेस कर सकते हैं या फिर कैसे और क्य रहता है यह दवाई इसके बारे में आपको जान करें देता हूँ तो ये वीडियो पूरा देखिए जिसमें clear cut शिलाजीद गोल्ड capsule जो है ऐरवेधी capsule clear cut शिलाजीद गोल्ड जो काट पे मिलती है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ ठीक है और यह में बताने जा रहा हूँ यह मेरे जो रिष्टेदार हैं मेरे नेटवर्क के लोग हैं मेरे जो फ्रेंड्स हैं उन्होंने यूज करने के बाद मंगवाने के बाद या फिर मेरा परसनल एक्सपिरियंस के बाद में आपको ये रिव्यू देता हूँ या फिर मेरा जो ओपीनियन है इस दवा के बारे में ये बताता हूँ आपको ठीक है तो ये क्लियर कट शिलाजित आयरवेदी कोल्ड कैपसुल जो है वह ये आयरवेदिक है इसके अंदर शिलाजित है देख यहां पर दे सकते हैं इसके अंदर शिलाजित है अश्वगंदा है शतावरी है सफेद मुस्ली है विदारी कम है केसर है स्वर्न भस्म है ऐसी बहुत सारी चीज़े है जो अपने शरीर के लिए बहुत लाबदायक होती है तो ये कैपसुल मैंने यूज की हुई है और मैं आपको बताता हूँ ये दिखती भी जैसी है तो ये ऐसे गोल्डन कलर के रहती है इसमें स्वर्न भस्म है उसकी वज़े से ये ऐसे गोल्डन कलर के रहती है ठीक है ये बहुत मैंगा रहता है स्वर्न भस्म और बाड के लिए बहुत अच्छा रहता है ठीक है तो ये जो कैपसुल है इसमें सभी आ यह जो चल रहा है वो भी बंद होगा या क्या होगा तो ऐसा कुछ नहीं आईरोधी कि कोई प्रॉब्लम नहीं हाता कोई साइड एफेक्ट नहीं हाता ठीक है अब एक एक करके आपकी जो सभी समझ जाए जो में मेंसेज आए हैं बहुत सर लोग मेंसेज आए कि यह क्लियर कच सुलह भी है तो इसके बारे में बता देते हैं ठीक है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह शिग्र पतन में फिर अर्ली डिश्चार्ज जो रहता है जो जल्दी हो जाता है उसमें यह बहुत ही लाग दायक है बहुत ही इफेक्टी है यह जो स्पर्म काउंट है यह फिर स्फम्न की जो प्वालेटी है यह फिर कॉन्टिटी जो बढ़ाता है कभी कबार ही पतला रहता है तो तो गाड़ा करने की काम आता अंटहीं लिए टिक है स्पर्म में स्टक्रानी चुक्रानी की इस कॉआंटी जो नंबर है तुछी स्ट Сам रहता है यह स्टिशम्न की फिर भाइबे विब करता है तेस्ट आप घर सिर्ट आपको फिस्थाल इस olan हर्मोन जो रहता है अपने शेरिक के अंदर वह ताकान बढ़ाता है श्रेरिकि ili यह आपको ताकर यह ताकर यह आती तो यह एक्लियर कर्षिदा जितके फिल खाई तो आपका इस टेस्टेश्टरॉन का लेबल है बहुत ही बढ़ जाता है तो आपको भूद ही फाइदा होता है रात में यह फिर बैड पे ठीक है अरेक्टयल डिसफंशन जो रहता है सेक्श्वल इरक्टयल डिसफंशन जो भूदगों प्रॉबिम रहती हिए खड़ा रहने के तो खड़ा नहीं होता जल्दी तो उसकी यह समझया बहुत ही जल्दी दूर करते हैं आपका स्टामिना भी बढ़ाता है पेसे च्टामिना रहता है जो भलता है तो यह बात है जो लेंद रहती है वो दुनिया को कोई भी कैप्सूल आपकी बढ़ा नहीं सकता है ठीक है आप ही सुचे मैंने आपको बोला कि यह कैप्सुली जे और आपका कान बढ़ेगा यह फिर नाग बढ़ेगा ऐसा हो सकता है क्या इसा कभी ने हो सकता कोई भी डॉक्टर कोई भी दवाई ऐसा कर नहीं सकते ठीक है तो वह होता नहीं है तो इसके कोई साइड यह दो आउस्मों को बतेओं यह सुच पालन अच्टे के बाद लेने का लिए नाश्टे के बाद लेने का लाग रात को खाना खाने के बाद कितने मिनिट मे लेने का तो पांस मिनिट सबह दा कर आदा ंदा गणत अदे पक also tome दूड यह नाच्टे कर कभी लएक्पानी न कैपसुल खोलने की नहीं है इसमें पावडर रहता है वो निकलने का नहीं है वो ऐसे ही निगलने की है पूरी कैपसुल है यह वो कैपसुल के ऊपर प्लस्टिक नहीं रहता हूं आपको दिखता है वो प्लस्टिक नहीं है तो कैपसुल का ही पार्टे दवाई का ही पार्टे पूरी निगलने के रहते ही कैसल ठीक है तो अभी युद इंग है कोण गोण से परेज करने के कैसा खाना खाना इसके बारे में आपको बात पाँ तो इसमें कोई परेज नहीं है ठीक है आप सब कुछ खा सकते हैं लेकिन सपेशलिय आप प्रोटीन जिसमें रहता हैं कैंशन इसमें रहता है वो खाना खाने इसमें हरे सबजी, फल, डाल, मश्रूम, सोय बीन, चिकन, अंटे, फीश, तही, दूद, ऐसे चीज़ रहती है वो खाने का है, ठीक है, रोटी और चावल जा रहता है, वो कम करने की, बाकी का सब कुछ खाने का, सबजी खाये जागा, ठीक है, या फिर शाम कभी भी, ठीक है, और यह कितने रुपए को मिलती है, लोग कि पुछ देवर कहां मिलेगी, ठीक है, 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 ठ वीडियो बनाने के लिए मैंने खरीदी तो में चार सो रोपे में मिली और यह उरिजिनल ही आती है फिलिपकार्ट से आपको डिस्काउंट चाहिए होगा तो आप पेटी में फिर गूगल पे जो रहता है वो यूज कीजी कैशन डेलिरी करेंगे तो महेंगा पड़ जाएगा ठीक है गूगल पे कीजी सस्ता पड़ता है डिस्काउंट भी मिलता है ठीक है और ऐसा भी है कि आप अपना जो फैमिली डॉक्टर है या फिर हेल्थ केल प्रोफेशनल आपके नजदी का कोई डॉक्टर होगा तो आप उनको पूछने पूछने के बाद यह कैपसिल लेजी ठीक है आपको अगर कोई परिशानी हो बीमारी हो ठीक है पहले से कोई मेडिकेशन आपका चलता हो तो यह डॉक्टर की अड़वाई से लेजी ठीक है और यह फ्लिपकार से लेगे औरिजिनल आएगा कोई साइड इफेक्ट नहीं है ठीक है अगर आपको ऐसे ही जानकारी चाहिए इस के बारे में यह फिर किसी और दवाई के बारे में तो मेरा चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ता कि मैं आपको ऐसे ही लाबदायक वीडियो लाता रहूं और आपकी सेवा कर सुगूं थेंक्यू